आप सभी कक्षा सातवीं के छात्रों का स्वागत है। तो छात्रों, आज की इस वीडियो में हम आपको कक्षा सातवीं जो आपका विषय हिंदी भाषा भारती है उसके पाठ दो एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका का संपूर्ण प्रश्नोत्तर बताने वाले हैं। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका सबसे पहला क्वेश्चन है, विभा ने आते ही जोरदार ऐलान किया, वाक्य में रेखांकित शब्दांश है, यानी कि जो ही है वह कैसा शब्दांश है। तो निपात आपका सही उत्तर आपको टिक कर देना है, लिख देना है उत्तर में ए निपात। फिर तकिया राम सुबह चार बजे जगा देना, जागने की ये तरकीब दीपू को किसने बताई? तो उसकी दादी ने बताई, उत्तर में लिख दीजिएगा दादी ने। फिर पिकनिक का अर्थ है तो यहाँ पर उद्यान भोज, ये आपको लिख देना है। फिर आप रात तक आ जाना वाक्य में निपात शब्द है तो यहाँ पर तक जो है वह निपात शब्द है, उत्तर में आपको तक लिख देना है। फिर ताज्जुब शब्द का हिंदी पर्याय है तो आश्चर्य आपको उत्तर में लिखना। इसके बाद आपके खालिस्तान क्वेश्चन में छठवां क्वेश्चन है, दीपू के स्कूल के बच्चे सांची घूमने जा रहे थे, आपको उत्तर लिखना है। फिर दीपू घर में सबसे छोटा था। दीपू की घड़ी कहानी में तकिया राम को अनोखी घड़ी कहा गया। इंस्पेक्टर अंग्रेजी भाषा का शब्द है। और फिर कहानियाँ शब्द का एक वचन रूप कहानी है। इसके बाद है आपका आँगन पड़ी में खटिया पर जा बैठा चुपचाप, वाक्य को सही पदक्रम में लिखिए। तो आँगन में पड़ी खटिया पर चुपचाप जा बैठा, यह आपको लिख देना है। फिर दीपू को किस चीज़ की सबसे बड़ी इच्छा थी? तो दीपू को अलार्म घड़ी की सबसे बड़ी इच्छा थी, जिसे वह सिरहाने रखकर सोना चाहता था, आपको उत्तर में लिखना है। इसके बाद तेरहवां क्वेश्चन है आपका, दीपू के दोस्त उससे ईर्ष्या क्यों करते थे? उत्तर आएगा, दीपू के दोस्त उससे ईर्ष्या इसलिए करते हैं क्योंकि वह पूरे घर में सबका लाडला है, पर उसे इस बात की जरा भी खुशी नहीं थी। फिर ही और भी निपात का प्रयोग करते हुए दो दो वाक्य बनाकर लिखिए। तो आपको ही में लिखना है, पहला एक पॉइंट डाल के, घर में एक ही टाइम पास टाइम पीस अलार्म था, ठीक है, टाइम पीस लिखा है। फिर है राम ने आते ही जोरदार ऐलान किया, है ना, दोनों में ही आया है, आप देख सकते हैं। फिर भी में लिखना है पहला, दीपू अपनी कक्षा का मॉनिटर भी है, इसमें भी आ गया। फिर अच्छी पढ़ाई से कामयाबी भी होती है, इसमें भी भी आ गया। फिर आपका लघुत्तरीय प्रश्न है पंद्रहवां, दम साधना मुहावरे का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो दम साधना का अर्थ होता है चुप रह जाना, प्रयोग हो जाएगा घड़ी के टूट जाने पर दीदी और भैया के बाद दीपू दम साध गया। दीदी और भैया डांट खाने के बाद दीपू दम दम साध गया, ये आपको लिखना है। फिर सोलहवां क्वेश्चन है, घड़ी कैसे टूट गई थी? इसमें उत्तर आएगा, सारी रात बिस्तर पर इधर से उधर चहलकदमी करते समय दीपू ने नींद में घड़ी में जोर से किक मारी दी, या फिर लिख सकते हैं किक की जगह लात, है ना, लात भी लिख सकते हैं क्योंकि लात ही मारी थी, पर किक मार दी थी जिससे घड़ी नीचे की गिरी, नीचे गिरी और टूट गई। फिर दीपू को सुबह जल्दी उठाने से दीदी और मम्मी ने मना क्यों किया? तो दीपू को सुबह जल्दी उठाने से दीदी और मम्मी ने इसलिए मना कर दिया क्योंकि दीदी को सुबह देर से उठना था एवं मम्मी ने अभी काम के कारण मना कर दिया। इसके बाद अठारहवां क्वेश्चन देख सकते हैं, यदि आपको किसी दर्शनीय स्थल पर ट्रिप पर जाना हो तो आप क्या-क्या तैयारियां करेंगे? इसमें आप उत्तर लिख सकते हैं। यदि हम आपको यही उत्तर लिखना है, है ना, आप अपने हिसाब से थोड़ा बदल भी सकते हो, पर आप यही लिख दीजिएगा। यदि हमें किसी दर्शनीय स्थान पर ट्रिप पर जाना हो तो हम अपनी सभी ज़रूरत की आवश्यक सामग्री रखेंगे, जैसे कपड़े, भोजन की सामग्री, दवाई, ब्रश, पेस्ट आदि। आप थोड़ा बहुत और भी मन से लिख सकते हो, पर लाइनें यहाँ पर तीन ही हैं। फिर दीर्घोत्तरीय प्रश्न है, अगर तकिया दीपू को नहीं जगाता तो क्या होता? उत्तर आ जाएगा, अगर तक, तकिया दीपू को नहीं जगाता तो दीपू अपने दोस्तों के साथ सांची की ट्रिप पर नहीं जा पाता और घर में ही सोया रह जाता। फिर dadi ki ghadi कहानी में दादी बिना अलार्म के कैसे उठ जाती थी? इसमें उत्तर लिखना है, dadi ki ghadi कहानी में दादी बिना अलार्म के इसलिए उठ जाती थी क्योंकि दादी सुबह उठने के लिए रात को सोते समय अपने सिरहाने रखे तकिए से सुबह उठने का समय कहकर सोती थीं। आश्चर्यजनक रूप से ठीक उसी समय पर प्रातः उनकी आंखें स्वयं ही खुल गईं। इसके बाद यह आपका बीसवां क्वेश्चन आखिरी था, इसका भी आपने उत्तर देख लिया है। तो छात्रों अभी मिलते हैं हम अगली वीडियो में, आपको अगले पार्ट के सॉल्यूशन के साथ सभी उत्तर बता देंगे। तो आप वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही जितने भी आपके दोस्त हैं उनकी भी हेल्प हो तो उन्हें वीडियो को शेयर कर दीजिएगा।